तो पिछले video में हम लोगों ने बात की थी किस तरीके से आप किसी भी स्पेशल करेक्टर के जो इफ़ेक्ट हैं उसको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, और ये भी बात की थी किस तरीके से आप किसी वेरिएबल की जो वैल्यू है उसे किसी भी स्ट्रिंग में आप इंसर्ट कर सकते हैं उसकी वैल्यू को। तो इसी टाइप के और भी छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं, इनको भी आज कवर करते हैं। तो इस तरीके से अगर मान लीजिए आपको किसी करेक्टर को इंसर्ट करना है अपने कोड में, तो कैसे करेंगे? जैसे कि किसी इमोजी को हमें अपने लाइन में इंसर्ट करना है, तो इसके लिए क्या कर सकते हैं? तो इसके लिए आपको तो हमें उसके कोड को पहले जानना पड़ेगा। अगर ये, अगर मान लीजिए हम लोग इस कोड को हेक्साडेसिमल कोड में लें, तो इसके एग्जांपल को देख लेते हैं अपने डब्ल्यू थ्री की साइट से। तो ये हमारे इमोजी हैं इस टाइप के। तो यहाँ पर आपका दिया Unicode Character है और इसके ये हेक्साडेसिमल कोड है। तो इन कोड्स का इस्तेमाल करके हम लोग अपने स्ट्रिंग में कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं इन Unicode Characters को। तो जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए कोई चीज़ प्रिंट करते हैं किसी इमोजी को, और इसके अंदर ले लेते हैं I like, और यहाँ पर Unicode Character को अगर आपको इमोजी या प्रिंट कराना है किसी Unicode Character को, तो आपको क्या काम करना पड़ेगा, बैक स्लैश यू का इस्तेमाल करना है और इसके बाद उस कोड को लिखना है। जैसे कि मान लीजिए आप ये हो गया टी, ये काफ़ी या टी है, इस सिंबल को ले लेते हैं और यहाँ से कोड कॉपी कर लिया, यहाँ पे डाल दिया और यहाँ पर सेमीकॉलन लगा देते हैं, इसको प्रिंट करते हैं तो आपको ये इसका डिकोड होते हुए दिखेगा। यहाँ पर टी का सिंबल, कप, कप का सिंबल, चाय वाला जो कप है वो, ठीक। तो इस तरीके से ये है। इसके अलावा इसमें एक दो और एग्जांपल देख लेते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए फोर डिजिट वाला जो हेक्साडेसिमल है उससे कोई बड़ा नंबर हो, जैसे कि बड़ा ज़्यादा डिजिट वाला फाइव डिजिट हो गया इसमें, तो अगर इसको मान लीजिए आपको लेना है, जैसे कि ये वाला सिंबल है, इसको आपको लेना है तो आपको क्या काम करना है, आ, यहाँ पे ये रखना है और इसको आपको रखना है कर्ली ब्रेसेस के अंदर। कर्ली ब्रेसेस के अंदर आपको रखना है तो आपका सिंबल आ जाएगा, ठीक। ऐसे करके कर सकते हैं। तो देखिए आ गया। और अगर आपका कम डिजिट वाला यूनिकोड करेक्टर है, अगर मान लीजिए दो डिजिट वाला कोई यूनिकोड करेक्टर है जिसका हेक्स हेक्साडेसिमल कोड दो डिजिट में है, तो फोर डिजिट में बनाए रखने के लिए आपको उसके पहले दो जीरो ऐड करने पड़ेंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि उसे फोर डिजिट का ही बना के आपको रखना है। इसके अलावा एक कॉन्सेप्ट पिछले लेक्चर में छूट गया था, वो ये था कि हम लोगों ने Object टाइप के बारे में डिस्कस नहीं किया था। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में अगर हम लोग यहाँ पर किसी वेरिएबल को लेते हैं, वर्क कीवर्ड से उसे डिक्लेयर करते हैं, जैसे ए आर भी है, ठीक, और इसमें वैल्यू हम लोगों ने डाल दी ट्वेल्व, तो यहाँ पर हम लोगों ने इसे वैल्यू डाल दी। उसके बाद हम लोग दोबारा से इसे रीअसाइन करते हैं और यहाँ पर लिख देते हैं हेलो। तो यहाँ पर ये आपको एरर दिख रही है। एरर इसलिए कंपाइलेशन जो होता है उसमें ये कंपाइलर एरर है। क्यों? क्योंकि वर्क कीवर्ड से जो है इसका टाइप कंपाइलर खुद डिसाइड करता है कि क्या होना चाहिए। तो उसे तो ये इंटीजर लग रहा है, लेकिन आपने यहाँ पर इसे री असाइन कर दिया स्ट्रिंग के रूप में, तो ये इसीलिए यहाँ पर एरर दे देता है, ठीक। तो इसको अवॉइड करने के लिए हम हम लोग क्या काम करते थे, यहाँ पे Dynamic लिख देते थे। इससे जो आपकी एरर है ये अवॉइड हो जाती थी, दूर हो जाती थी, इससे कोई एरर नहीं है, ठीक। क्योंकि यहाँ पर जो टाइप है वो इंटीजर टाइप है, यहाँ पर क्या होगा, स्ट्रिंग टाइप का हो गया। तो इससे आपको यहाँ पर दिख रही होगी यहाँ पर कोई भी एरर नहीं है, ये आपका रन कर जाता है, ठीक। लेकिन इसी Dynamic की जगह आप Object जो टाइप होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस Dynamic और Object में अंतर ये है, ये लगभग सेम ही काम करते हैं दोनों। रन टाइम पे आ, अपना जो बिहेव है उसको शो करते हैं, सेम बिहेव शो करते हैं दोनों रन टाइम पे, Object टाइप या फिर Dynamic. तो यहाँ पर Object कर लेते हैं और इसके आगे आपको लगाना है एक क्वेश्चन मार्क वाला सिंबल, ठीक। ये जो है नल टाइप की वैल्यू को शो करता है, ठीक। इसको हम लोग आगे समझेंगे जब हम लोग नल टाइप के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें और Dynamic में अंतर ये है, ये जो है थोड़ा सा Dynamic का एडवांस वर्जन है। मेन डिफरेंस ये होता है, जो Dynamic होता है उसमें टाइप चेकिंग नहीं होती है, लेकिन Object में टाइप चेकिंग होती है। वो इस ऐसे क्योंकि ये जो Object टाइप है ये दरअसल Dart में जितने भी क्लास होते हैं उनका पेरेंट क्लास होता है। इसी पेरेंट क्लास का नाम है Object, इसलिए इसमें हम टाइप चेकिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, हम किसी को ये भी बता सकते हैं कि इनका टाइप क्या है। जैसे यहाँ पर टाइप क्या है और यहाँ पर टाइप क्या है इसका, इसमें जो वैल्यू पड़ी हुई इनका क्या टाइप है। अब ये ज़्यादा फंक्शनलिटी देता है यूज़र को।